नाव डिफरेंस बिफीन पेजिंग और सेग्मेंटेशन लास्ट वी चॉक बाउट पेजिंग पेजिंग में क्या हो था फॉर अग्जामपल प्रॉसस पीवन है इट फॉर्दर डिवाइद इन्टू अनदर ऑफ पेजिस एक प्रॉसस है वो डिवाइड हो जाता था आगे अ सेग्मेंटेशन होता है एक साही प्रॉसस होता है दोनों के अंदर बट जो हमारा पेजिंग होता है उस पेजिंग में जो प्रॉसस डिवाइड होते हैं वो सिमिलर साइज में होता है जैसे कि यह 2KB का है तो यह भी 2KB का ही प्रॉसस होगा ऐसा नहीं हो सकता कि यह 2KB का ह है और सेग्मेंट में बिसिकली क्या होता है सेग्मेंट भी लगबर लगबर सेम होते हैं अब for example बताता हूं जैसे पेजिंग है और पेजिंग एक प्रॉसेस है वालो एक प्रोग्राम है एक प्रोग्राम बनाया है कि जैसे ही कोई process हाएगा यह divide हो जाएगा further two parts or three parts according to the size of a party size of the process अब इसमें यह नहीं कह सकते कि जब यह divide होगा तो उसमें कोई जरूरी नहीं है कि जो main memory का part है वो पूरा हो अलग होगा add का अलग होगा यह सब का अलग होगा तो अब यानि कि पहले यह वाला execute होगा फिर यह वाला execute होगा तो यानि कि एक ही part further two parts में divide हो जाता है जैसे add का है तो add का पतर है कुछ code तो आपका p1 में आ गया पहले वाले page में आ गया उसका further part आपका दूसरे page में आ गया सब का पहला इसमें आ गया दूसरा इसमें आ गया तो paging में यह problem basically यह problem है इसकी कि एक साथ execute नहीं होता code और segmentation के अंदर segmentation basically सबसे अची बाद segmentation की यह बात है कि in a segmentation the work is seen segmentation की यही बहुत अची बात है कि segmentation में हम लोग segmentation में हम लोग basically क्या करते है कि जो से हमारे पास एक main function है यह main function हुआ यह add है यह हमारा subtraction है page में क्या हुआ था वो स्वरदर वोज़ता कुछ पार आपका page 1 में है कुछ पार आपका page 2 में है लेकिन यह similar size का होता है paging always divide in same size 1KB, 1KB, 2KB, 2KB, 3KB, 3KB, 4KB, 4KB बर जो हमारे segmentation होता है segmentation में size का कोई problem नहीं है according to the feasibility वो store हो जाता है यानि कि अगर जैसे for example main memory है तो main memory का एक पुरा module बना लेगा और for example इस module को size चाहिए वो 2KB का size चाहिए ऐसी add है तो add का एक पुरा module बन जाएगा for example यह executor ने में कुछी line है for example इसको 1KB size चाहिए ऐसी subtraction का है यह भी इसको module बना लेगा for example इसको 2KB size चाहिए तो इसमें size different हो सकते हैं तो इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि यह एक ही process को means एक ही page को यहाँ पेज नहीं बुलेंगे यहाँ एक ही segment को एक बार में execute करेगा यहनि कि अगर यह segment पुरा एक बार में यहाँ पर जाता है तो यह पूरा का पूरा उटके पिकप उपके जाएगा ऐसा नहीं है कुछ part इसका इसमें रहेगा और कुछ part आपका इसमें रहेगा तो basic difference between the paging and segmentation in paging pages divide into a same size of partition same size of partition same size of partition and segmentation is divide a different different size of a partition this is the basic difference basic difference between the paging and segmentation for example 1KB, 2KB and 3KB according to the modules according to the segment size it creates because these both techniques basically belong to a non-contiguous memory allocation और non-contiguous में तो basically ऐसा नहीं होता इसमें तो बच ऐसा size होगा उसके according करने था लेकिन paging के अंदर वो same size में divided हो जाता है और यहीं पर जो हमारा segmentation हो तो हमें same size की कोई दिक्कत नहीं है यहां पर different size में store हो सकता है और यहां पर क्या हो रहा था यह एक ही part दो part में divide हो रहा था जिससे execute करने में समस्या आ रहे थी यहां पर एक पार ले हो तो पुरा एक module बनके एक बार में एक्जेक्यूट होगा, इसे fast process होगा, एक बार में पुरा एक्जेक्यूट होगा, fast process होगा, यहां पर जो paging जो fast नहीं चल पाती, और इसलिए कुछ पार्ट आपका उसका किसी और page में execute हो रहा है, कुछ पार्ट इ CPU है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि CPU always generate a logical address, CPU generates always a logical address, और यह logical address किस के लिए generate करता है, CPU basically a secondary device, यह हमीशा secondary device के लिए generate करता है, hard disk के लिए, और यह logical address के अंदर क्या क्या चीज़ होती है, logical address में basically दो चीज़ होती है, एक तो होता है, page number, page number, और अगर segmentation के process में कर रहे है, तो यहाँ पर आपका segment number हो गया, और दूसरा होता है, हमारा size, कि page का size कितना होगा, और segment का size कितना होगा, so यहाँ पर किया होता है, यह page का size, और यहाँ पर, sorry, page का number, और यहाँ पर size, तो basically logical address is generated by the CPU, and this address is always generated for the secondary memory, got it, so this is all about the process and the difference between the paging and segmentation, so today's topic is a paging and segmentation, and paging पहले हैं पर चुक है, और segmentation में difference, तो difference में होगी, और segmentation में equal size में होगी, और segmentation में equal size में नहीं होता, वो according to the feasibility, according to the process को execute कर लेता, thank you so much.